धरना प्रदर्शन रहा तो वो कवर नहीं कर सका ने, नहीं तो वो भी गोल्ड मेडल की वो पूरी तैयारी कर रहा था। तो ये Brij Bhushan के मुंह पर तमाचा है।
जो आंदोलन चला था, जो मूवमेंट चला था पहलवानों का, उसमें पहलवान का लगातार आंदोलन में रहना, तो उससे उसकी काफी वजन भी घटा और वो प्रैक्टिस भी नहीं कर पाई। लेकिन विपरीत परिस्थिति के अंदर उस बेटी ने इस राष्ट्र को एक नई दिशा देने का काम किया।
Vinesh Phogat है जो काफी लंबे समय से, जिसका एक सपना था कि ओलंपिक में गोल्ड मेडल लेकर के, जिसने का इतिहास रचने का काम किया कि देश की पहली महिला रेसलर ऐसी है जो फाइनल में पहुंच चुकी है।
आज मुझे बड़ी खुशी है जो कई साल से जो मैं जो सपना देख रहा था ओलंपिक, जो जो मैंने स्टार्टिंग की थी, यूं स्टार्टिंग भी मेरी बेटी जो ओलंपिक गोल्ड मेडल ले आएंगी और आज वो मेरा सपना नज़दीक है मेडल के, और मेरे पूरा विश्वास है मेरी बेटी जो है विनेश गोल्ड मेडल लेके आएगी। और जो दो हज़ार सोलह और जो बीस में नहीं कर सकी, जो हिंदुस्तान को उसकी गोल्ड मेडल की आस थी, उसको जो है अब जो है वो गोल्ड मेडल लाकर वो आज से उम्मीदें हैं ऊपर खरी उतरेगी।
पहली महिला बन गई है जो ओलंपिक के फाइनल में पहुंची।
बिल्कुल, जो गोल्ड मेडल लाते पहली महिला होगी जो ओलंपिक गोल्ड मेडल लाएगी, ये इतिहास होगा रेसलिंग में।
किस तरह का सफर रहा है, क्योंकि बीच में Brij Bhushan का भी,
देखिए, Brij Bhushan ने जो फेडरेशन काफ़ी जो है इनको जो है रोकने की कोशिश की, Brij Bhushan के कारण तो जो है जो बजरंग है जो धरना प्रदर्शन रहा है तो वो कवर नहीं कर सका ने, नहीं तो वो भी गोल्ड मेडल की वो पूरी तैयारी कर रहा था। तो ये Brij Bhushan के मुंह पर तमाचा है।
क्या कहना चाहेंगे देशवासियों के लिए, बेटियों के लिए?
भाई मैं कहता हूँ जो आज जो हमारे हिंदुस्तान की जो बेटी हैं पांच क्वालिफाई करके गई, और मैं उन बेटी से कहता हूँ जो हार को हार न मान करके आगे जो है दो हज़ार अट्ठाईस के लिए बहुत कम समय है, और सारी बेटियों से मेरी ये प्रार्थना है भाई आज से लग जाओ जो चौबीस के ओलंपिक के लिए, और हमारी बेटी जो है मेडल के लिए, ताकि हमारे को ज़्यादा खुशी हो।
मैं केवल एक ही बात कहना चाहूंगा, जिस परिस्थिति के अंदर Vinesh Phogat ने वापसी की है, क्योंकि जो आंदोलन चला था, जो मूवमेंट चला था पहलवानों का, उसमें पहलवान का लगातार आंदोलन में रहना, तो उससे उसकी काफी वजन भी घटा और वो प्रैक्टिस भी नहीं कर पाई। लेकिन विपरीत परिस्थिति के अंदर उस बेटी ने इस राष्ट्र को एक नई दिशा देने का काम किया। और जो फाइनल मैच है, क्योंकि हमारी बेटी तभी जीत ली थी जब जापान की जो लड़की थी बड़ी, जिसने आज तक वो हारी नहीं और वो पीछे भी गोल्ड मेडल रही है, वो जब शुरू वाला जब इवेंट जीती थी, उसके हमें ये लग रहा है अब उसको फाइनल में कोई नहीं रोक सकता।
तीनों मैच आपने देखे हैं, तो किस तरह का खेल नजर आया आपको?
हाँ, तीनों मैच देखे। देखिए, खेल जो है लगातार हमने देखा है, जैसे शुरू की जो फाइट थी वो बहुत कंपटीशन की थी, बड़ी टाइट थी, और उसमें हमारी बेटी तीन दो से जीत गई। उसके बाद उसने हर कुश्ती के अंदर अब प्रोग्रेस चलेगी। अब जैसे पिछली सात पांच से जीती थी, अभी पांच जीरो से जीती है।
तो अब उम्मीद है कि
उम्मीद नहीं, हमें सौ परसेंट विश्वास है हमारी बेटी के ऊपर कि वो अब गोल्ड मेडल लेके आएगी और इस देश का नाम रोशन करेगी और साथ के साथ हरियाणा प्रदेश का और जिले का, अपने गांव का, इलाके का वो निश्चित रूप से नाम रोशन करने पड़ेगी। और आने वाली पीढ़ी के लिए भी, खासकर लड़कियों के लिए एक ये नया संदेश जाएगा। जिस तरह से पहल महावीर पहलवान ने एक स्टार्टिंग की थी उस टाइम के अंदर, जहां लड़कियों को बाहर लकड़ना भी दुर्लभ था, जहां झगड़े होते थे और कुछ होते थे, उन बातों को छोड़कर अपने लक्ष्य की तरफ बढ़े और महिला रेसलर को एक नई दिशा देने का काम किया। आज उनका लक्ष्य पूरा होता हमें दिखाई दे रहा है।
संपूर्ण राष्ट्र भारतवर्ष की हमारी बेटी आन बान शान Vinesh Phogat है, जो काफी लंबे समय से जिसका एक सपना था कि ओलंपिक में गोल्ड मेडल लेकर के, जिसने आज इतिहास रचने का काम किया कि देश की पहली महिला रेसलर ऐसी है जो Final में पहुंच चुकी है। और हमें पूर्ण विश्वास है कि हमारी बेटी गोल्ड मेडल लेकर ही देश का नाम गौरवान्वित करेगी। और जिस प्रकार से इसका कुश्ती का जो जुनून है, पहले हमारे देश में कुछ राजनीतिक रूप से षड्यंत्रकारी, उसकी वजह से इन्होंने आंदोलन करना पड़ा दिल्ली में और उसकी वजह से इनको टाइम डिस्टर्ब हो गया था, लेकिन उस टाइम को कवर करते हुए इसने इतनी शॉर्ट टर्म में इतनी अथाह मेहनत करके जो कुश्ती के जो मुकाम हासिल किया है वो हमारे संपूर्ण राष्ट्र के लिए, भारतवर्ष के लिए, हरियाणा प्रदेश के लिए और हमारे जिले के लिए बहुत ही गौरवान्वित करने वाला महसूस है। प्रत्येक नागरिक का सीना आज गर्व से चौड़ा हो गया है कि हमारी बेटी ने इतना बड़ा काम करके इस मुकाम के ऊपर देश में पहला मेडल लाने का ये काम करेगी ओलंपिक में।
कल फाइनल है तो क्या उम्मीदें हैं?
हमें उम्मीद नहीं, पूर्ण रूप से विश्वास है कि फाइनल में अब ये गोल्ड मेडल लेके ही आएगी, क्योंकि जो पहले जो पहले जो इनकी इसकी बाउट थी Vinesh Phogat की, वो लड़की हराने का मतलब है गोल्ड मेडल, क्योंकि वो जो लड़की चार बार की वर्ल्ड चैंपियनशिप जो पिछले ओलंपिक में जिसने एक भी पॉइंट में अपने प्रतिद्वंदी को नहीं दिया, और उसको हराने के बाद तो हमें पूर्ण विश्वास हो गया कि विनेश हमारी बेटी अब गोल्ड मेडल के साथ ही भारत देश में लौटेगी।